नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। दोस्तों, पीएम मोदी और बीजेपी के तमाम नेता अगर वाकई देश में राम राज लाना चाहते हैं तो Bhagwan Ram के नाम पर अराजकता का खेल बंद होना चाहिए। Bhagwan Ram के नाम पर अराजकता फैलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और कम से कम एक अपील देश के प्रधानमंत्री को ऐसे लोगों के लिए जारी करनी चाहिए, सरकारों के नाम जारी करनी चाहिए कि अगर कोई धर्म के नाम पर गुंडागर्दी करता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। Ram Mandir Pran Pratishtha के दिन अनेकों ऐसे वीडियो आए हैं जो एक देश और समाज के तौर पर हमें आईना दिखाते हैं कि ये भगवान राम द्वारा दिखाया गया मार्ग नहीं है। जिस तरह नारे लगाए जाते हैं कि हिंदुस्तान में रहना होगा तो जय श्री राम कहना होगा, महिलाओं के सामने जाकर नारे लगाना ये Bhagwan Ram के दिखाए रास्ते पर चलना नहीं है, बल्कि राम के नाम पर ऐसा व्यवहार शर्मिंदा करने वाला है। पहले Karnataka का एक वीडियो दिखाता हूं जहां पुलिस वालों की मौजूदगी में मुस्लिम महिला के सामने कुछ लोग जय श्री राम के नारे लगाते हैं। महिला कहती है कि अब पीएम मोदी और बीजेपी ने आपको यही सिखाया है। उसके बाद भी ये लोग नहीं रुकते तो महिला भी जवाब में नारे लगाती है। जरा वीडियो देखिए। तो ये पुलिस वालों की मौजूदगी में आप देखिए कि इस तरह का व्यवहार महिला के साथ किया जाता है, किस तरह का समाज बनाया जा रहा है, क्योंकि इन लोगों के खिलाफ एक्शन नहीं होता। हालांकि ये Karnataka का वीडियो है तो कांग्रेस की सरकार है, कांग्रेस की सरकार को ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। इसके बाद एक Mumbai का और वीडियो दिखाता हूं जहां पुलिस पर ही सवाल उठते हैं, पुलिस की कार्रवाई पर सवाल उठते हैं। ये लड़की बताती है कि हम जा रही थी तो कुछ लोगों ने किस तरह जय श्री राम के नारे लगाए, वो भी पुलिस की मौजूदगी में। जरा बयान सुनिए लड़की का।
अभी हम लोग नॉर्मली बाइक से जा रहे हैं, जय श्री राम बोल के बाजू से हमको ऐसा लेट के हम दोनों लड़कियों को ऐसा छेड़ते हुए लड़के जा रहे, जय श्री राम। तो भाई ऐसा है ना, ये एक्शन अभी नहीं लिया गया ना तो ये हमारे को तो आम रास्ते पे सामने पुलिस खड़ी है और हमको बोलते हुए जा रहे हैं।
तो ये लड़की बताती है कि सामने पुलिस खड़ी है, उसके बावजूद शाहरुख खान के अंदाज में जय श्री राम बोलते जा रहे हैं। तो क्या ये Bhagwan Ram की भक्ति है? और ऐसा साहस आखिरकार इनमें कहां से आता है कि पुलिस के सामने ऐसी हरकतें करके निकल जाते हैं। कई ऐसे वीडियो सामने आए हैं जहां राइट विंग की लॉबी फैला रही है कि देखिए आप यात्राएं नहीं निकाल सकते, आप जब यात्राओं में भड़काऊ नारे लगाओगे तो कहीं भी कानून व्यवस्था के हालात बिगड़ सकते हैं।
Bhagwan Ram शांति का संदेश देते हैं, सब धर्म के सम्मान का संदेश देते हैं, तो उनके दिखाए मार्ग पर चलना चाहते हैं, वाकई राम राज की स्थापना करना चाहते हैं तो ये गुंडागर्दी बंद होनी चाहिए। एक ऐसा भी वीडियो था जिसमें बाइक वाले से चाबी ले ली जाती है और कहा जाता है कि पहले जय श्री राम बोल फिर निकलना, निकलने देंगे यहां से। उसके बाद वो जय श्री राम बोलता है, उसके बाद वहां से वो निकल जाता है, उसको जाने दिया जाता है। तो क्या Bhagwan Ram के नाम पर ऐसी गुंडागर्दी राम भक्ति कही जाएगी? और कब आखिरकार देश के प्रधानमंत्री और बीजेपी नेताओं की इसको लेकर आंख खुलेगी कि दुनिया भर में बदनामी होती है देश की जब ऐसे वीडियो सामने आते हैं। कई तो ऐसे वीडियो सामने आए हैं जिनको यूट्यूब गाइडलाइंस की वजह से हम दिखा तक नहीं सकते। तो धर्म के नाम पर यह सब बंद होना चाहिए। अगर वाकई राम राज की आप स्थापना चाहते हैं तो देश का आज के दिन यह बहुत बड़ा मुद्दा है। ऐसे मुद्दों को लेकर सुप्रीम कोर्ट को भी कहना पड़ा था कि हेट स्पीच के खिलाफ, इस तरह की घटनाओं के खिलाफ पुलिस को स्वतः संज्ञान लेना चाहिए और मुकदमा दर्ज करना चाहिए। लेकिन आज तक ना तो देश के प्रधानमंत्री ने इसे लेकर कोई संज्ञान लिया है, कम से कम एक अपील जारी कर सकते हैं, अपने एक भाषण में लोगों को समझाना चाहिए कि इस तरह नारेबाजी करना, इस तरह कानून व्यवस्था के हालात बिगड़ने के हालात पैदा करना, यह Bhagwan Ram की भक्ति नहीं है, बल्कि यह Bhagwan Ram के दिखाए मार्ग के खिलाफ कार्य है और ऐसा किसी को नहीं करना चाहिए। ऐसे नारे लगाने वालों को कब समझ आएगा कि किसी से जबरदस्ती जय श्री राम बुलाना या फिर किसी को चिढ़ाने के लिए जय श्री राम के नारे लगाना धर्म को मजबूत करना नहीं है, बल्कि आप धर्म के खिलाफ जाकर काम कर रहे हैं। Bhagwan Ram हमें सहिष्णुता के साथ रहना सिखाते हैं, सब धर्म का सम्मान करना सिखाते हैं, इस तरह राम के नाम पर अराजकता फैलाना नहीं सिखाते। आप इस तरह की घटनाओं को लेकर, इस तरह की राजनीति को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।